विश्वास दिल में हो तो समंदर कश्टी पार लगाता है सूरज के तेज से बना है तू चमक ऐसी की तेरी रोशनी से संसार जग मगाता है हजारी बाग से आई नोभा कुमारी पॉली आथराइटिस से प्रभावित है जिनकी वजह से वो अपनी गर्दन बिलकुल भी नहीं हिला सकती है आज सरकार के द्वारा दी गई टॉप क्लास एजुकेशन की स्कॉलर्शिप के बल पर नोभा अपनी आई आई टी की पढ़ाई के सपने को पूरा कर रही है आज इस संस्थान में वो इलेक्ट्रिकल एंजिनियरिंग की पढ़ाई कर रही है शांत स्वभाव की नोभा का पालन पोशन उनकी नानी ने अकेले दम पे किया है चार साल की उम्र से अपनी नानी के साथ अकेले रही नोभा जब रुड़की के लिए रवाना हुई तो उनके मन में एक घबराहट हुई साथ ही सरकार की तरफ से दी गई स्कॉलर्शिप ने नोभा और उनके परिवार को आर्थिक रूप से मजबूत किया आज ना सिर्फ नोभा मन लगा कर एक उच्छ संस्थान में पढ़ाई कर पा रही है बलकि उनकी नानी अब उनके इलाज के लिए अलग से पैसा जोड़ पा रही है रूड़की जब गई है उसको जो ट्रेन में आना जाना जो करती है ना उसको आत्मसोलम बढ़ गया है कि हम कहीं जा भी सकते हैं आ भी सकते हैं कि दस साल की बाद कहा हूंगी खुद भी अच्छी लाइब जी रहेंगी दूसरों को अच्छी लाइब दे भी रहेंगी मैं दूँगी बच्चों को अगर जो भी नीडी बच्च है, मैं अपने बाइसा दूँगी, अपना पसन निकाल के दूँगी, के लिए सेव करूँगी.